हेलो अब्रिवान वेलकम वेलकम बैक तो मैं चानल फ्रेंट्स आज हम बेंजोईक एसीडी कम पढ़ने वाले हैं जिसको एसीड बेंजोईक भी हम बोल सकते हैं तो फ्रेंट्स यह जो मेडिसेन हैं यह मेंली दो जगा बहुत अच्छा वार करता है सबसे पहले तो यूरिनरी एसीडी एसीडम बहुत अच्छा वार करता है तो फ्रेंट्स चलिए इसको हम देखते हैं बेंजोईकम ऐसे डिकम ओके फ्रेंट्स इसका जो फॉर्मूला है वह लंबा सा है सी एच सिक्स एच फाइव सी ओडॉट ओट ओएच ओके फ्रेंट्स तब इसका कंसिट्यूशन है तो इसका जो कंसिट्यूशन है वह है और गॉइटी रूमैटिक डाइथेसिस इंग्राफ्टेड और गॉनोरियल और सिफलेटिक पेशिंट यह जो बैंजोईक एशिड है वह गॉइटी में बहुत अच्छा काम करता है जो गठिया हो जाते हैं तो गाट-गाट में जो गाट-ग्राइण सिर्ण में क्या सिंप्टम्स ह 1 तो दरीओ चिल्ड्रेंढ जे बचो में डाइडिया कि प्रवबल्म होगा ङ।के के बाइड को वह वाइट होगा उस बहुत गंध होगा जो उप्पिन से लिक्विड डिया सूज सर मानिंग राइट रहन तू यह टूझी लिक्विड स्टूल होगा इतना पतला स्टूल होगा कि बच्चे के डाइपर से वह बाहर आ जाएगा स्टूल ओके फ्रेंट्स तो ऐसा कंडिशन है बंजोई के शीर हम दे सकते हैं दैन इसमें क्या होता है ऐसा पॉड़ोफाइलम में भी ऐसा सेम तो सेम से सिम्टम्स है दै यह उसका और क्या है यूरीन यूरीन भी ओफेंसिव होता है और यूरीन का कलर भी होगा वह रेड कलर टाइप होगा और यूरीन भी बहुत ओफेंसिव होगा तो फ्रेंस यहां से हमारा एक चीज़ क्लियर हो गया कि जो बैंजोई कैसी के जो पेशेंट है उसका स्टूल यूरीन भी बहुत जाद ओफेंसिव होगा और यूरीन भी बहुत जाद ओफेंसिव होगा ओके फ्रेंसस अब फादर द थी ओर .* अरेलच में द्गे लिए भी सरह लाग्डों हो बहुत दर को यूरीन बहुत जाद है ऊ आर्डर– ब्राउं गांडाठ बराइन नी इंतिलस जो के मदलं की कंवीड निकामी देर्ट मोगा आधिन में हो गाल्टेटारिय सोगा। जो भीके यूरीण में लीकिविद क्म पॉाग समतरी थे सीज़िवाय मुझा बइस एम जीसे जबग लिकित उस यूरीन पास आउट हो जाएगा और पता भी नीच लेगा, ओके ये और इसमें क्या होगा, ड्रिब्लिंग यूरीन ओफ ओल्द मैं, ये तो बच्चों का सिम्टम्स था कि इन्वालिंटरी यूरीन हो जाएगा, यूरीन होगा और उन्हें पता नीच लेगा, और ओल्ड में कैसा सि्टमय कैसे सिंटम सें डृब्लिंग यूरीन डृबिअन्स राप ऐसा यूरी जो डॉप डॉप बई राप में सुनक एंद लृप नहीं होगा तो दीरी दीर होगा डॉप बाइडॉप होगा ओक वित इन लाज़ प्रॉस्टेट में लोड सोल परसंड को है कि uren में बहुत ब्हुतम स्मील होगाँ ओके डिर एक्सेस अफ यो एसेड की पेशान में एक्सेस अफ यो यो यू यो इस्ट और ंपी drums यह दोनों से क्यों क्यों से क्यों क्यों व्डियम आफ सिर्ट दो इस वजह से वह हमारे बॉडी में एकसे सो जाता है यूरिक एशिट का मॉंट और हूँ हमारे जाके जॉइंट में डिपोजिट कर जाता है जिस वजह से ओफ्रमे प्रॉम्ति प्रॉब्लम्स होता है ओके फ्रेंश धाफ के जुसजर दिस्चार्ज है ब्लाडर में यूरी कि बढ़ा अच्छा और करता है इस का respiratory symptoms क्या है जैसे कफ होगा यूडिक एसिट के पेशिट को कफ होगा विद एक्सपक्टिवरेशन और ग्रीन म्यूकस यह नेटम सल्फ में भी है तो फ्रेंज जब हम कफ होगा और पेशन आके बोलेंगे कि मुझे ग्रीन म्यूकस निकलता है तो यह इसे बन बहुत अच्छा वाठक्र एगा इसमें क्या है और इसमें क्या है एक्स्ट्रीम वेरिनेस लद एक्सिट्यूट्ट वेरिनेस इसकोटनेस होगा और लेसिट्यूड मिन्स उसको एनर्जी लॉस ऑन लास एनेरजी वह क् apps को एनेजेटिक उनके गठियां में जो गठिया हिंदी में कहते हैं ऐसे प्रॉब्लम लेकर आएगा अर्थराइटिस वागा होगा इसमें क्या होगा इफेक्ट ऑल डी जॉइंस पेशन्ट खुद आके बोलेगा कि उसके सारे जॉइंस में कभी-कभी पेन होता है इस्पेशली दन नी अगर भूली नी में बोलेगा घुटनों में बोलेगा तो यह बहुत अच्छा काम करेगा और इसमें क्या स्म्टम्स ए ग्रांग क्राकिग और मोशं यूरीक इसिद का पेशन्ट अगर वो चलेगा तो इसके जॉइंस से क्राक कटकी आओ जाएगी तो भी यूरी यूरीक इसिद बड़ा हुआ है और इस वजह से उनको problem होता है और ऐसा बर्बेरिस में भी है लिठीम में भी है लाइसीन में भी है और यह जो पैन कैसा होगा यूरी इस बैंजो एक के पैन लाज जॉइंट और बिक टो यहां पर नहीं एक इंपोर्टेंट है दन बिक टो दो जो पैर की उंबली का जो बड़ा है उसमें इस तरह का पेन होगा टेरिंग और स्टेचिंग पे उसमें रैटनेस पी होगा और श्वेलिंग जॉइंट और यह जो गौट है यह इसके जो प्रॉब्लम है वो नाइट को पेशन्ट खुद आके बुलेगा कि राज में उसे बहुत ज्यादा पेन होता है गांठ में जो घुटनों में पैरों में तो इसीड बेंजोएक बहुत अच्छा काम करता है तो फ्रेंज इसके बाद है रिलेशन तो इतना इंपॉर्टें नहीं है हमने इसका में सिंप्टम्स कर लिए कि यह यह होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसको लाइप करें इस वीडियो को और अप मेरी चालल में नहीं हों चानल को सब्सक्राइब करें शाम में शेयर भी करें और आप नेक्स मेरीसेन कॉनसी पढ़ना आते हों आप मुझे कमेंट करके जरूर बताए थांक यू फ्रेंट्स